हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका रेप्लिका World में। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, which is qualities of a good teacher. अगर इंटरव्यू में आपसे पूछा जाता है कि एक अच्छे शिक्षक में क्या गुण होने चाहिए तो उसका आप क्या आंसर देंगे? और मैं बोल रही हूँ अगर नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा। जो जितने भी इंटरव्यूअर होते हैं वो ये क्वेश्चन ज़रूर पूछते हैं अगर आप एक टीचर के इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो यहाँ पे आप किस तरीके से उसका आंसर करेंगे। देखिए, हर एक इंसान अलग-अलग तरीके से आंसर करेगा। कोई बोलेगा कि जो टीचर है वो एक अच्छा कम्युनिकेटर होना चाहिए, यानी कि वो अपनी बात को अच्छे से बच्चों तक पहुँचा पाए, अगर ये वो कर पा रहा है तो वो अच्छा टीचर है। कोई बोलेगा कि उसको सब्जेक्ट नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है, कोई कुछ और भी बोलेगा। तो इस तरीके से सबके डिफरेंट आंसर्स हो सकते हैं। बट मेरे अकॉर्डिंग जो मुझे लगता है कि एक गुड टीचर के अंदर क्वालिटीज़ होनी चाहिए वो मैं आज आपके सामने रखने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो मुझे लगती है टीचर में होनी चाहिए, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी गुण है एक शिक्षक का, वो है कि बच्चों के प्रति उसके अंदर प्यार और अपनापन होना चाहिए। यानी कि बच्चे की तरफ एक फीलिंग ऑफ लव और फीलिंग ऑफ होता है ना कि अपना माने टीचर, ये वाली चीज़ टीचर के अंदर ज़रूर होनी चाहिए। देखिए, अगर आप बच्चे को अपना मानेंगे ना तो जैसा वो है आप उसे वैसा एक्सेप्ट कर पाएंगे। अगर आप उसको दूसरा मानेंगे तो आप कभी भी उसे एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे। जैसे कि आपको पता है आपकी फैमिली में अलग-अलग तरीके के लोग होते हैं। अगर आप अपनी क्लोज फैमिली की बात करें तो आपके मम्मी पापा, भाई बहन या आपका लाइफ पार्टनर, उनमें बहुत सारी गलतियां हो सकती हैं, बहुत सारी कमियां हो सकती हैं, बट आप उन्हें ऐसे ही एक्सेप्ट करते हैं, है ना। और उनकी कोई कमी होती है तो आप उनको ऐसे मतलब इंसल्ट नहीं करते, बल्कि आप उनको मोटिवेट करते हैं कि वो उस कमी को पूरा करें। तो यहाँ पे अगर वही कमियां किसी और में होती है तो आप उनकी गलतियां निकालते हैं या उनको बुरा भला भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप बच्चे को अपना नहीं मानेंगे तो आपको उसमें कमियां भी नज़र आएंगी और आपको उस पर गुस्सा भी आएगा, और इस तरीके से आप एक अच्छे टीचर तो दूर की बात है, आप एक अच्छे इंसान भी नहीं कहलाएंगे। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये है कि एक टीचर के अंदर प्यार होना चाहिए बच्चे के लिए, एक्सेप्टेंस होनी चाहिए। जैसे एक मदर होती है, एक माँ होती है, तो माँ के अंदर बच्चे को लेके पूरी एक्सेप्टेंस होती है, चाहे वो बच्चा कैसा भी है। अगर उसमें कुछ कमियां हैं तो बच्चे को वो मोटिवेट करेंगी कि आप अपनी कमी को ठीक करो, वो उसको दूसरों के सामने उसकी इंसल्ट नहीं करेंगी। तो यही मदर वाली एक्सेप्टेंस हमें लानी है। तो बच्चे के लिए मदर वाली एक्सेप्टेंस हमें लानी है, उसके लिए हमारे अंदर प्यार होना चाहिए, ठीक है। आपकी क्लास में 40-50 बच्चे होंगे, हर एक बच्चे से आपकी बॉन्डिंग होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक दो बच्चों से आपकी बॉन्डिंग है दूसरों से नहीं है, तो सभी बच्चों से आपकी बॉन्डिंग होनी चाहिए, एक पर्सनल टच होना चाहिए आपके और बच्चे के रिलेशनशिप में, ठीक है।
पर्सनल टच कैसे होगा? आप उससे अपनी लाइफ के बारे में कुछ चीज़ें शेयर करो, उसके बारे में कुछ पूछो। इससे क्या होगा, क्लासरूम का इन्वायरमेंट भी फ्रेंडली रहेगा, बच्चे को सीखने में भी मज़ा आएगा, बच्चा आपकी रिस्पेक्ट भी करेगा और बच्चा आपसे चीज़ें शेयर भी करेगा, जिससे कि आपके क्लासरूम का इन्वायरमेंट बहुत अच्छा हो जाएगा। ठीक है, बच्चा आपको प्यार भी देगा। बट आपको बस ये बात ध्यान रखनी है कि बच्चे के साथ हमारा रियल रिलेशन कैसा होना चाहिए, कॉर्डियल रिलेशन होना चाहिए, एक अच्छा रिलेशन होना चाहिए, फ्रेंडली रिलेशन होना चाहिए। बस आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है आपके और बच्चे के बीच में। वो लाइन क्या होगी कि बस वो उस लाइन को क्रॉस ना करे, मतलब एक ओवर फ्रेंडली भी नहीं होना चाहिए कि बच्चा टीचर को कुछ भी कह दे, जैसे वो अपने घर वालों को कुछ भी कह देता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। बट हाँ, आपको बच्चे से एक फ्रेंडली रिलेशन रखना है ताकि वो अपनी बात को आप तक पहुँचा सके। ठीक है, आपसे वो झिझके ना कहने में। तो आपको ज़्यादा स्ट्रिक्ट भी नहीं होना है और ज़्यादा आपको ऐसा भी ज़्यादा भी फ्रेंडली नहीं होना कि वो आपको कुछ भी बोल दे, है ना। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो पहली जो क्वालिटी है वो यही है कि टीचर के अंदर बच्चे के लिए प्यार होना चाहिए। ठीक है, अब दूसरी चीज़ की अगर बात करें तो जो एक टीचर है वो एक अच्छा स्पीकर तो होना ही चाहिए। ठीक है, एक अच्छा वक्ता होना चाहिए, एक अच्छा कम्युनिकेटर होना चाहिए, अपनी बात को बच्चों तक पहुंचा सके। बट इसके साथ साथ वो एक अच्छा लिसनर भी होना चाहिए, एक अच्छा श्रोता भी होना चाहिए। इसके अलावा वो एक अच्छा अगर श्रोता है तो उसके साथ साथ उसे एक अच्छा ऑब्जर्वर भी होना चाहिए, मतलब वो चीज़ों को ऑब्जर्व करे। तो एक अच्छा ऑब्जर्वर होना ज़रूरी है और एक अच्छा लिसनर होना ज़रूरी है। तो अगर टीचर एक अच्छा लिसनर होगा तो बच्चों की बातों को सुनेगा भी और उनको समझेगा भी। अगर एक अच्छा ऑब्जर्वर होगा तो वो बच्चों को देखेगा और देखते ही समझ जाएगा कि वो बच्चा सही है या नहीं है, या उसकी लाइफ में कोई दिक्कत है, क्लासरूम का इन्वायरमेंट कैसा है, वो सब कुछ ऑब्जर्व कर पाएगा। तो एक अच्छा ऑब्जर्वर होना चाहिए टीचर, एक अच्छा लिसनर होना चाहिए, apart from good speaker. Good speaker तो होना ही चाहिए, गुड लिसनर और गुड ऑब्जर्वर भी होना चाहिए। इसके अलावा जो टीचर है वो कभी भी पार्शियलिटी ना करे, टीचर कभी भी बायस्ड नहीं होना चाहिए, अनबायस्ड होना चाहिए। ठीक है, भेदभाव नहीं हमें करना है। ठीक है, आपने देखा होगा अपने स्कूल टाइम में कि टीचर्स टॉपर बच्चों को ज़्यादा पूछते थे और जो नॉर्मल बच्चे होते थे, एवरेज बच्चे या जो बहुत ज़्यादा पढ़ाई में अच्छे नहीं होते थे, उनको टीचर ज़्यादा तवज्जो नहीं देते थे। बहुत सारे बच्चे तो ऐसे भी होते थे जिनका नाम ही टीचर को याद नहीं होता था। तो ये बहुत गलत चीज़ है। आपको बच्चों को इक्वल इंपॉर्टेंस देनी है, चाहे वो बहुत होशियार बच्चा हो, चाहे वो कम होशियार बच्चा हो, चाहे वो ऐसा बच्चा हो जिसके ज़ीरो भी आते हैं मार्क्स में, चाहे कोई सीधा बच्चा हो, चाहे कोई शरारती बच्चा हो, चाहे कोई प्रिंसिपल का बच्चा हो, चाहे कोई वर्कर का बच्चा हो, ठीक है, चाहे कोई वॉचमैन का बच्चा हो, कोई भी बच्चा हो, सब इक्वल हैं, क्योंकि कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता। तो अगर कोई काम छोटा बड़ा नहीं है तो फिर बच्चे कम और ज़्यादा कैसे हो सकते हैं? आपका कोई भी क्लास में फेवरेट और अनफेवरेट नहीं होना चाहिए, सब बच्चे एक ही समान होने चाहिए टीचर के लिए। जैसे एक माँ होती है, अगर एक माँ है, उसके चार बच्चे हैं, तो वो चारों बच्चों को इक्वल देखती है। उसी तरीके से आपको अपने सारे बच्चों को इक्वल देखना है। आपकी क्लास में चालीस बच्चे हैं, पचास बच्चे हैं, कितने भी हैं। इसके अलावा हर एक बच्चे से पर्सनली आपको इंटरेक्ट करना है कभी ना कभी। ऐसा नहीं है कि फ्रंट बेंच वालों से आप इंटरेक्ट करते हो, बैक बेंचर भी आपको आ, समझ पाते हो, बैक बेंचर भी आपसे कनेक्ट कर पाते हो। हर एक बच्चे का नाम आपको पता होना चाहिए। एकदम तो आपको नाम याद नहीं होंगे इतने बच्चों के, बट प्रैक्टिस से प्रैक्टिस से आप सब बच्चों के नाम याद कर सकते हैं। जब भी बच्चों से कुछ पूछे, जब भी बच्चों से कुछ कहें तो नाम लेकर उनसे बात करें तो वो आपसे कनेक्ट करेंगे। तो ये वाली चीज़ है कि जो teacher है वो अनबायस्ड होना चाहिए। इसके अलावा teacher हर तरीके से बच्चे के लिए एक रोल मॉडल होना चाहिए, ठीक है। ये सब चीज़ें तो हमने अपने पेडागॉजी में भी पढ़ी हैं, बट अब हमें इनको इम्प्लीमेंट करना है। तो आपका जब सिलेक्शन होगा, जब आप जाएंगे, या फिर अगर KVS में आपका सिलेक्शन नहीं भी होता है, आप कहीं और भी नौकरी करते हैं एज अ teacher, तो आपको ये चीज़ें तो पता ही होनी चाहिए और ये चीज़ें आपको प्रैक्टिस करनी ही है अपनी लाइफ में कि आप एक रोल मॉडल होने चाहिए बच्चों के लिए, ठीक है। अगर आप बच्चों को कहते हैं कि बच्चों आपकी हैंडराइटिंग अच्छी होनी चाहिए, तो आपकी भी तो हैंडराइटिंग अच्छी होनी चाहिए। आपकी हैंडराइटिंग अच्छी नहीं होगी तो बच्चे क्या कहेंगे, मैम की तो खुद की हैंडराइटिंग अच्छी नहीं है, है ना। अगर आप बच्चों कहते हैं बच्चों टाइम से स्कूल आना है, तो आपको भी टाइम से आना है, टाइम से पहले ही आ जाना है, तो आपको पंक्चुअल होना है। अगर आप बच्चों कहते हैं कि आपको पंक्चुअल होना है तो आपको भी होना चाहिए, ठीक है। ऑन टाइम होने चाहिए आप। आपका ड्रेसिंग सेंस अच्छा होना चाहिए, डिसेंट होना चाहिए, ठीक है। तभी आप बच्चों को कह सकते हैं कि आपको अपनी पूरी यूनिफॉर्म में आना है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप तो ड्रेस कोड का पालन कर नहीं रहे हैं, आप कोई भी जो आपका मन होता है कुछ भी आप कपड़े पहन के आ जाते हैं, है ना। ऐसा नहीं आपको करना है। ड्रेस कोड का आप पालन करेंगे तो ही तो बच्चे यूनिफॉर्म का पालन करेंगे, है ना। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है हर चीज़ में। आपको अपने वर्ड्स पे भी ध्यान रखना है कि आप क्या शब्द बोलते हैं, क्लास से, क्लास में भी, क्लास के बाहर भी, अपने कलीग्स के साथ भी आप किस तरीके से बात करते हैं, वो भी बच्चा बहुत ज़्यादा नोटिस करता है। अब आप खुद तो अच्छे वर्ड्स यूज़ नहीं करते, दूसरे टीचर्स को तू कह के बोल देते हैं, हो सकता है आपकी बॉन्डिंग हो, बट फिर भी कोई और ऐसे लोग हैं जैसे कि पियन है या कुछ है, उनको रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, तो फिर बच्चा भी उस चीज़ को देखेगा तो वो आप उसको बोलेंगे भी तो वो आपकी बात मानेगा कैसे, नहीं मानेगा। उनको लगेगा कि मैम या सर तो खुद ऐसे ही हैं तो हमें क्यों बोल रहे हैं, है ना। तो अगर आपको बच्चों को कुछ सिखाना है तो आपको पहले खुद करके दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आपको बच्चों को सिखाना है कि क्लासरूम में आपको सफाई रखनी है, कोई चीज़ इधर उधर नहीं फेंकनी, डस्टबिन में फेंकनी है, तो आपको खुद भी बच्चों को करके दिखानी पड़ेगी वो चीज़। अच्छी हैंडराइटिंग के बारे में बताऊँ तो अच्छी हैंडराइटिंग आपको करनी पड़ेगी, है ना। तो बच्चों को जो भी सिखाना है तो आपको पहले खुद करके दिखाना पड़ेगा। एक अच्छी लीडर की यही पहचान होती है कि वो सिर्फ लीड नहीं करता, वो एक्शन पहले करता है। ये आपने पेडागॉजी में पढ़ा भी होगा अपने पेपर के लिए, रिटन एग्जाम के लिए, कि जो एक अच्छा लीडर होता है वो पहले एक्शन करता है, वो खुद काम को करता है और फिर वो अपने टीम मेंबर्स को बोलता है वो काम करने के लिए। जैसे आप जानते हैं हमारे प्रधानमंत्री जी के बारे में, जब वो सफाई की बात करते हैं, स्वच्छता की बात करते हैं, तो वो ऐसे ही बात नहीं करते, वो खुद सफाई करते हैं, ठीक है। तो वो खुद झाड़ू लगाते हैं और फिर वो कहते हैं कि आप भी अपने घर में साफ रखिए, अपने आसपास साफ रखिए, कूड़ा कचरा डस्टबिन में डालिए। तो उन्होंने खुद करके दिखाया ना, तभी तो हमें लगा कि जब प्रधानमंत्री जी कर सकते तो हमें भी करना चाहिए। अगर आप स्कूल के प्रिंसिपल हैं, टीचर हैं, तो आपको खुद इनिशिएट करना है सफाई के लिए, ठीक है, तब जाके बच्चे सफाई का ध्यान रखेंगे। आपको खुद इनिशिएट करना है एक डिसिप्लिन के लिए, तभी जाके बच्चे डिसिप्लिन में रहेंगे। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा और भी गुण हैं, जैसे कि एक टीचर को वेल प्रिपेयर्ड रहना है, मतलब अपने लेसन्स के साथ वेल प्रिपेयर रहना है। ऐसा नहीं कि आप कुछ पढ़ के ना जाएं, कुछ तैयारी ही ना करके जाएं और फिर आप मतलब कि वहाँ पे अटक रहे हैं या बच्चों के क्वेश्चंस का आंसर नहीं दे पा रहे हैं, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। अच्छा, एक और बहुत ज़रूरी चीज़ ये है कि टीचर को हमेशा सीखने के लिए तैयार रहना है, ठीक है। सिखाने के लिए तो है ही वो वहाँ पे, सीखने के लिए भी तैयार रहना है। अब देखिए, आपको हर चीज़ तो नहीं पता है, अपने सब्जेक्ट के बारे में भी आपको हर चीज़ नहीं पता है, और इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको नहीं पता होती हैं। तो आपको जैसे ही अपॉर्चुनिटी मिले सीखने के लिए तो आप उसको जाने नहीं देना है, आपको सीखना है। जैसे कि जब आप KVS में जाएंगे या किसी भी इंस्टीट्यूट में जाएंगे तो वहाँ पे क्या होता है, सेमिनार्स होते हैं, वर्कशॉप्स होती हैं टीचर्स के लिए। तो आपको उस वर्कशॉप को, सेमिनार को बोझ नहीं समझना है कि अरे ये एक और सेमिनार आ गया, अब वहाँ जाना पड़ेगा, अटेंड करना पड़ेगा, बोर हो जाएंगे। नहीं, आपको सीखना है, क्योंकि वहाँ से आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी। वहाँ पे जो सेमिनार्स में लोग लेक्चर देंगे वो आपसे कहीं ज़्यादा जानते होंगे, है ना, तो वो आपसे ज़्यादा जानते होंगे तो आपको उनसे सीखना है, तो सीखना है। कई बार हमें बच्चे भी सिखा देते हैं, तो ये नहीं सोचना है कि अरे बच्चे ने मुझे कैसे टोक दिया, बच्चे ने मुझे कैसे कोई चीज़ उल्टा बोल दी। उल्टा नहीं बोला है, हो सकता है बच्चे आपको ये बोल दे कि नहीं मैम ये चीज़ आप गलत बोल रहे हो, ये वाली चीज़ ऐसे होती है। तो हो सकता है कि आप गलत हो, आपको कम नॉलेज हो, ठीक है। अगर ऐसा है तो आप बोल सकते हैं बच्चे को कि ठीक है बच्चों, मैं चेक करके आपको बताऊंगी। अगर आपको श्योर है कि आप सही हैं और बच्चे ने आपको गलत ठहराया तो हो सकता है उसको कोई कन्फ्यूजन हो, तो उसको प्यार से क्लियर करना है। ऐसा नहीं कि आप ऑफेंड हो जाएं कि बच्चे ने मुझे कैसे बोल दिया, उन्होंने मुझे कैसे सिखा दिया। देखिए, ज्ञान कहीं से भी मिल सकता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो आपसे औहदे में, उम्र में छोटा है वो आपको ज्ञान नहीं दे सकता, उससे आपको कुछ सीखने को नहीं मिल सकता, बिल्कुल मिल सकता है, ठीक है। तो हम जानवरों से भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। जानवर तो हमारी तरह बोल भी नहीं सकते, उनका दिमाग हमारी तरह तेज़ भी नहीं होता, फिर भी हम उनसे बहुत सारे गुण सीख सकते हैं जो कि हमें सीखने भी चाहिए। इंसानों के अंदर वो गुण नहीं होते जो जानवरों के अंदर होते हैं, ठीक है। तो उनसे भी हमें सीखना चाहिए। तो जब उनसे हम सीख सकते हैं तो क्या हम बच्चों से नहीं सीख सकते? तो ये वाली आपको बात ध्यान रखनी है, हमेशा सीखने के लिए हमें तैयार रहना है। हमारे अंदर अगर कोई अवगुण है तो उसको गुण में हमें बदलना है, उसको ख़त्म करना है और गुण अपने अंदर लाने हैं, ठीक है। इसके अलावा कुछ और पॉइंट्स भी हैं।
जैसे कि यहाँ पे एक टीचर को बच्चों के लिए सिंपैथी नहीं रखनी है, मतलब कि सहानुभूति नहीं रखनी है। अब आपकी क्लास में ऐसे भी बच्चे होंगे जो इमोशनली वल्नरेबल होंगे, इमोशनली कमज़ोर होंगे, मेंटली वल्नरेबल होंगे, कोई एंग्जाइटी में होगा, कोई डिप्रेशन में होगा, कोई फिजिकली चैलेंज्ड होगा। तो आपको कभी भी उनके लिए सहानुभूति नहीं रखनी है कि हाँ मतलब तरस आप उन पे खा रहे हैं, नहीं, आपको समानुभूति रखनी है, एम्पैथी रखनी है। और ये क्वेश्चन रिटन एग्जाम में भी आया था कि बच्चों के लिए टीचर को क्या रखनी चाहिए, सिंपैथी रखनी चाहिए, एम्पैथी रखनी चाहिए, कॉपरेशन रखना चाहिए, क्या करना चाहिए? तो एम्पैथी रखनी चाहिए, समानुभूति रखनी चाहिए। समानुभूति का मतलब ये कि बच्चे की जो कंडीशन है पहले आपको उसको खुद को उस कंडीशन में रखना है, फिर एक्शन लेना है, फिर सोचना है, ठीक है। जैसे कि अगर कोई घटना किसी और के साथ हुई होती है और हम, हम भी उसको फील कर पा रहे होते हैं, या हमारे साथ भी वो घटना हुई होती है, या हम फील कर पा रहे हैं उसको, तो हमें उसकी तरफ एम्पैथी होगी। बट अगर किसी और के साथ कोई घटना हुई है और हम उसको फील नहीं कर पा रहे, बस जैसे हमें उस पर तरस आ रहा है, तो वो चीज़ सही नहीं है। बच्चों के लिए एम्पैथी होनी चाहिए, सिंपैथी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये क्वेश्चन रिटर्न में भी आया था, एक टीचर और बच्चे का रिलेशनशिप कैसा होना चाहिए, इमोशनल होना चाहिए, ऑफिशियल होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, कॉर्डियल होना चाहिए, कॉर्डियल होना चाहिए, है ना। तो ये वाली बात आप लोग समझ गए। अ, इसके अलावा इसके अलावा बच्चों को, टीचर को बच्चों से इमोशनली भी कनेक्ट होना चाहिए। ये वाली मैंने आपको बात बताई कि टीचर को पता होना चाहिए बच्चे के इमोशंस के बारे में और वो इमोशन से भी अच्छे तरीके से डील कर सकता हो, ठीक है। और टाइम टाइम पे बच्चों को मोटिवेट करे, एक अच्छा मोटिवेटर भी होना चाहिए कि बच्चा कहीं पे लैग कर रहा है तो बच्चों को प्रोत्साहित किया जाए, ठीक है। और इस तरीके से ये कुछ क्या है क्वालिटीज़ हैं टीचर की। हो सकता है और भी कुछ क्वालिटीज़ हो जो टीचर के अंदर होनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि और भी कोई क्वालिटी है जो मैंने मिस करी है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। अगर आपके कोई सजेशन हो तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और रेप्लिका World को सब्सक्राइब करें।